नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। share market में रिटेल पार्टिसिपेशन दिन ब दिन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। रिकॉर्ड तोड़ डीमैट अकाउंट ओपन होते हुए नजर आते हैं और उसके पीछे सिर्फ एक रीजन है कि लोगों को लग रहा है कि share market से पैसा कमाना बहुत ही ज्यादा ईजी है। share market में अगर कोई पैसा नहीं कमा पा रहा है तो वो एक बेवकूफ़ी है, ऐसा लोगों को लग रहा है। ऐसी जो विचारधारा है उसके पीछे जो रीजन है, ऐसा मुझे लगता है कि निफ्टी 50 में जो तेजी आई है पिछले 12 महीनों में बहुत ही शानदार देखने को मिली। मार्च के क्रैश के बाद बहुत ही तेजी से बाउंस बैक दिखाया। अगर निफ्टी 50 जो कि हमारा ब्रॉडर इंडेक्स है वो भी अगर 12 महीनों के अंदर अंदर डबल हो जाएगा तो ये स्वाभाविक भी है कि लोगों को लगेगा कि share market में पैसा कमाना ईजी है। लेकिन अगर आप किसी पुराने आदमी को पूछेंगे जो कि share market में कई समय से इन्वेस्ट करते आ रहा है तो वो आपको बताएगा कि भाई साहब share market में पैसा कमाना इतना ईजी नहीं है, घर पर बैठे बैठे भी कई पापड़ बेलने पड़ते हैं, एक छोटी सी गलती बहुत बड़ा लॉस भी करवा सकती है। तो नए इन्वेस्टर्स जनरली ये जानते नहीं है वो गलती कौन सी है जिसे हमें अवॉइड करना चाहिए। तो आज हम इसी एक गलती के बारे में बात करने वाले हैं जिसके कारण बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है share market में। ये गलती कौन सी है, इसे कैसे अवॉइड करना चाहिए, उसके बारे में पूरी चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। कुछ बेहतर जानना चाहते हैं, कुछ बेहतर सीखना चाहते हैं, स्विंग ट्रेडिंग के रिकमेंडेशन पाना चाहते हैं तो एज अ मेंबर हमें ज्वाइन करने के बारे में सोच सकते हैं। जिस शेयर में फिलहाल ज़्यादातर लोगों ने लेटेस्ट गलती की है उसका नाम है इरकॉन इंटरनेशनल। इरकॉन इंटरनेशनल में क्या हुआ है अगर आपको ये पता नहीं है तो मैं बताना चाहूँगा कि कुछ दिनों पहले इरकॉन ने बताया था कि हम यहाँ पर बोनस के बारे में चर्चा करेंगे। तो ये जब न्यूज़ आई, बोनस की या स्प्लिट की कोई भी न्यूज़ आती है तो शेयर में हमें भारी तेजी देखने को मिल जाती है और इरकॉन में भी ऐसा ही हुआ, दस परसेंट तक भागता हुआ नजर आया था। दो तीन दिनों तक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिला और आज जो यहाँ पर बोर्ड मीटिंग का कंक्लूजन आया और ये पढ़कर share market को अच्छा नहीं लगा और वहां पर भारी गिरावट हमें देखने को मिली। कंक्लूजन ये आया कि बोनस शेयर्स को लेकर board meeting has deferred the agenda to its subsequent meeting, यानी कि अब इस बोर्ड मीटिंग में हम बात नहीं करेंगे, अगली जब मीटिंग होगी तब बोनस शेयर्स के बारे में बात करेंगे। तो उन्होंने इस चीज को टाल दिया और इसी के कारण शेयर में भारी दस परसेंट की गिरावट देखने को मिली। क्या शेयर्स के फंडामेंटल चेंज हो गए? ऐसा कुछ नहीं था। क्या शेयर्स का काम चेंज हो गया? ऐसा कुछ नहीं है, अभी तक वही सब कुछ वही चल रहा है, लेकिन सिर्फ बोनस अभी नहीं दे रहे हैं, बाद में डिस्कस करेंगे। सिर्फ इसी न्यूज के कारण शेयर में आज हमें दस परसेंट की भारी गिरावट हमें देखने को मिल जाती है। तो आप देख सकते हैं हम इरकॉन इंटरनेशनल के चार्ट्स पर आ चुके हैं। 85 के लेवल पर स्टॉक हमें ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा था और शानदार तेजी आई। 85 से लेकर 105 तक स्टॉक पहुंच चुका था, उसके भी ऊपर निकल चुका था, लेकिन बस बोनस नहीं दे रहे हैं, बोनस बाद में देंगे या सब्सिक्वेंट मीटिंग में बोनस के बारे में बात करेंगे। तो तुरंत ही गिरावट देखने को मिल गई और एक ही दिन में 105 के ऊपर शेयर ट्रेड करा था और 95 पर आता हुआ नजर आया है। तो ऐसी सिचुएशन में कई रिटेल इन्वेस्टर्स फंसते हुए नजर आते हैं। तो अवॉइड कैसे करना है? सबसे पहली बात, बोनस से कुछ फर्क नहीं पड़ता। बोनस से ऑफकोर्स शॉर्ट टर्म का मोमेंटम चेंज हो जाता है, उससे हमें यहाँ पर बोनस देता है तो और शॉर्ट शॉर्ट टर्म में स्टॉक में पॉजिटिविटी आ जाती है, लेकिन बोनस से फंडामेंटल्स चेंज नहीं हो जाते हैं। इसीलिए कभी भी स्प्लिट की न्यूज़ हो, की न्यूज़ हो, डिविडेंड न्यूज़ हो, इसके लिए कभी भी स्टॉक को चेज नहीं करना चाहिए, वरना बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। जो आपके एग्जाम्पल आपके सामने आप देख पाएंगे कैसे भयंकर लॉस हमें देखने को मिला। जब भी किसी शेयर में बोनस की, स्प्लिट की, डिविडेंड की न्यूज़ आती है, कोई भी कॉर्पोरेट एक्शन होता है, तो जो ट्रेडर्स कम्युनिटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो जाती है और जनरली रिटेल इन्वेस्टर्स ऐसे माहौल में बौखला जाते हैं। शेयर बहुत ही तेज़ी से ऊपर नीचे होता रहता है, तो ऐसे में बौखला जाकर सेल कर देते हैं, पैनिक सेलिंग हो जाता है, लॉस हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। और जब भी रिटेल इन्वेस्टर स्टॉक को चेस करते हैं और बाद में लॉस हो जाता है तो बोलते हैं ये तो शेयर ही बेकार है, शेयर में कुछ दम ही नहीं है, बकवास कंपनी है। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके बेसिस पर आप पता नहीं लगा सकते शेयर में दम है या नहीं है। एमआरएफ ने कितने सालों से अभी तक बोनस ही नहीं दिया, फिर भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से एमआरएफ का शेयर हमें ग्रो करता हुआ नजर आ रहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो शेयर बेकार हो जाता है, लेकिन as a retail investor, as a investor share market जब हम काम करते हैं तो हमें ये बात का ध्यान रखना चाहिए कि कौन सी बात पर हमें रिएक्शन कैसा देना चाहिए। बोनस की कोई न्यूज आई, अगर आपके पास शेयर पहले से रखा है, आपने सोचा है कि मैं इसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूंगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। शेयर ऊपर गया फिर से नीचे भी आ गया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बोनस के लिए शेयर को खरीदना बहुत ही ज्यादा रिस्की होता है और उसका एग्जाम्पल भी आपके सामने कितनी भारी गिरावट का सामना करना पड़ सकता है आप खुद देख रहे हैं। तो ऐसी सिचुएशन से अवॉइड करना, इससे दूर रहना ही ज्यादा बेहतर होता है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.